नमस्कार, Capital TV में आपका स्वागत है। bihar की राजनीति में हर दिन कुछ न कुछ हो रहा है जिसे मीडिया समझ नहीं पा रही या कुछ राजनीति के अंदर खाने कोई बड़ा खेल चल रहा है जिसे पब्लिक नहीं समझ पा रही। पार्टियां टूट रही हैं, कुछ लोग इधर जा रहे हैं, कुछ लोग उधर जा रहे हैं। कुछ लोग ये कह रहे हैं कि nda के अंदर में भी कुछ मनमुटाव पैदा हो रहा है। कई सारे सवाल हैं और इन सारे सवालों का जवाब एक ही व्यक्ति दे सकते हैं, वो हैं bihar भारतीय जनता पार्टी के अध्यक्ष संजय जायसवाल जी। आपका बहुत बहुत स्वागत है।
बहुत बहुत धन्यवाद।
पहले तो आपको बहुत बहुत बधाई कि भारतीय जनता पार्टी bihar में पहली बार सबसे बड़ी पार्टी अब बन गई है। ये कमाल कैसे हुआ?
देखिए, हमें चुनाव में 121 सीटें मिली थी और हम लोगों ने अपने ही कोटे से सीटें दी थी एक, और जो 140 सीट लड़े उन्हें 75 सीटें आई, और जो हमने 121 सीटों पर लड़ने का काम किया हमें 78 सीटें आई थी। भारतीय जनता पार्टी के ही कार्यकर्ता थे, जब परिस्थितियां बदली तो वह पुनः पार्टी में शामिल हो गए। हमारे ही इक्कीस, एक सौ इक्कीस सीटों में जो हुआ था उन्हीं वही लोग चुनाव लड़े थे और स्थितियां परिवर्तित हुई तो उन्होंने यह निर्णय किया कि हमारी पार्टी में आ जाएंगे और आज हम सबसे बड़े दल हैं।
मैं इस पॉलिटिकल जो उठापटक चल रहा है ब-, bihar के अंदर, उस पर मैं बाद में आऊँगा क्योंकि जनता के बहुत सारे सवाल हैं, बहुत सारा कन्फ्यूज़न भी है। लेकिन आपने जैसे बताया, आप मीडिया से बहुत बचते रहे हैं आज तक, आप डायरेक्ट इंटरव्यू नहीं देते, क्या वजह है?
मेरा काम संगठन चलाना है, मेरा काम मीडिया का मैं फेस भी नहीं हूँ और सरकार का भी मैं फेस नहीं हूँ। मेरा काम है अपने कार्यकर्ताओं के साथ मिल करके और कार्यकर्ताओं का हित देखना और कार्यकर्ताओं के साथ भारतीय जनता पार्टी का हित देखना। और यही कारण है कि कार्यकर्ताओं का विश्वास जो था वह मुझे bihar में इतना एंटी इनकम्बेंसी होने के बावजूद भी हम अपनी हिस्से की दो तिहाई सीटें जीत सके, उसका एकमात्र कारण है कि bihar का प्रत्येक कार्यकर्ता एक अलग स्तर पर कार्य करता है और संगठन के अध्यक्ष होने के नाते मेरा सारा इंटरेक्शन उन कार्यकर्ताओं से ही होता है।
लेकिन जो लोग भारतीय जनता पार्टी को जानते हैं वो तो ये कहते हैं कि जायसवाल साहब बहुत ही टेक्निकली फिट व्यक्ति हैं, वो सोशल मीडिया से लेकर के डाटा उसके ऊपर काम करने में माहिर हैं। जिस तरह से गुजरात में पाटिल साहब करते हैं वो काम आप bihar में करते हैं और यही आपकी सबसे बड़ी खासियत है।
अब मैं पेशे से तो डॉक्टर हूँ और डॉक्टर बनने के लिए कम से कम चौदह पंद्रह घंटे पढ़ना पड़ता था, तो मेरी पढ़ने की आदत अभी तक गई नहीं है।
हाँ,
तो ज़ाहिर पढ़ना, उसके उस बारे में सोचना, जिस प्रकार कोई मरीज आता है तो पता तो नहीं रहता कि क्या बीमारी है, पर जब हम सुनते हैं, समझते हैं और उस बीमारी को दूर करने का प्रयास करते हैं और उस हिसाब से दवा लिखते हैं। पॉलिटिकल पार्टीज़ भी ऐसी ही हैं कि आप समझिए क्या क्या दिक्कतें हैं और उन दिक्कतों का क्या इलाज हो सकता है। अगर वो आप दिक्कत दूर करने में सफल हो जाइएगा तो नतीजे ज़रूर सफलता देंगे।
नहीं, मुझे एक चीज़ समझना है, ये मेरी जानकारी के लिए, कि एक तो राजनीति पहले होती थी कि कार्यकर्ता है, नारे हैं, मुद्दे हैं, संगठन है। ये डाटा का जो खेल नया आया है वो आखिर हम कैसे उसका यूटिलाइज करते हैं, कैसे उसका क्या क्या रोल आजकल, क्या बिना इस तरह के साइंटिफिक डाटाज के क्या पॉलिटिकल पार्टी सरवाइव कर पाएंगी या नहीं कर पाएंगी, या सबको आगे चल कर के इसी काम में आना है?
दो बातें हैं।
हाँ,
अगर आपका नेतृत्व मजबूत नहीं है, अगर आपके पास मोदी जी जैसी योजनाएं नहीं हैं, तो आप कितना भी डाटा कर लीजिए उससे कुछ होने वाला नहीं है। हम सौभाग्यशाली हैं कि हम ऐसे समय में अध्यक्ष बने जब माननीय प्रधानमंत्री जी ने केवल गरीबों, दलितों, शोषितों, पीड़ितों, समाज का जो सबसे छूटा हुआ वर्ग था उसके लिए वह लगातार कार्य कर रहे थे। और संगठन अध्यक्ष के नाते मेरी यह जिम्मेवारी थी कि प्रधानमंत्री जी और केंद्र सरकार ने जो कार्य किए हैं उनको हर व्यक्ति तक, हर कार्यकर्ता तक पहुंचाना, और इस काम में डेटा का उपयोग, सोशल मीडिया का उपयोग बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होता है। हमारे पास जितने भी डेटा हैं अपने कार्यकर्ताओं के, उनका वो वेरीफाइड हैं। हम सीधे जब चाहें तब उन तक पहुंच सकते हैं। केंद्र सरकार की जो योजनाएं हैं, जो प्रधानमंत्री जी ने जो काम किए हैं, उनको एक एक कार्यकर्ता तक पहुंचाने का कार्य यह पूरा नेटवर्किंग करता है। लेकिन अगर आपके कार्य अच्छे नहीं हैं तो आप कितना भी डाटा बना लीजिए, कितना भी नेटवर्किंग कर लीजिए, इससे कोई रिजल्ट नहीं आने को।
मैंने कहने का मतलब ये है कि आपका माल ही अगर ठीक नहीं है, कितनी भी आप ब्रांडिंग कर ले, सेल नहीं कर पाएंगे।
बिल्कुल आप सेल नहीं कर पाइएगा, प्रोडक्ट को।
लेकिन एक बात और आपके बारे में कहा जाता है कि आप बहुत ही समाज सेवा पेशे से तो डॉक्टर आपने बताया ही, और आप की खासियत ये रही है कि बहुत मुफ्त इलाज आप करते हैं और आपकी पत्नी भी जो है समाज सेवा में हमेशा लगी रहती है और इसका आपको बहुत फ़ायदा भी होता है।
कि ज़िंदगी में कुछ काम ऊपर वाले के लिए भी करना चाहिए। अगर आप कामों को प्रचारित करते हैं तो फिर उसका कोई मतलब नहीं रह जाता। तो सामाजिक कार्य बिल्कुल अलग है और जाहिर बात है हर मनुष्य को करना चाहिए, थोड़ा बहुत मैं भी करता हूँ, पर वह बिल्कुल ही अलग फील्ड है, उससे इसका कोई राजनीतिक संबंध तो नहीं है, पर जो स्वभाव आपका अगर जो रहेगा जनता के बीच तो वही काम आएगा।
क्योंकि देखिए बेतिया में तो लोग कहते ही हैं। दूसरा क्या है कि आजकल जो ज़माना है, जो केजरीवाल का जो युग आ गया है कि काम करो कम और आवाज़ जो है उसका ज़्यादा दिखाओ, प्रचार प्रसार का। और ऐसे में आप जैसे सीनियर लीडर्स समाज सेवा भी करते हो और उसका प्रचार प्रसार बिल्कुल नहीं करते हैं, ये ताज्जुब की बात है, इसलिए मैंने ये सवाल पूछा।
कोई ताजुब नहीं है, ज़िंदगी में कुछ चीज़ें ऊपर वाले के अकाउंट में भी डाल के रखनी चाहिए, और जब आप अपने सामाजिक कार्यों का प्रचार करते हैं तो जाहिर बात है वो आप अपने व्यक्तिगत लाभ के लिए करते हैं, फिर तो वह समाज सेवा तो हरगिज नहीं हुआ।
सेवा नहीं है, सही बात है,
केजरीवाल जी एक मामले में ज़रूर भाग्यशाली हैं कि उनको एक ऐसी सरकार मिली थी, उनसे पहले की सरकार जो इतने ज़्यादा घोटालों में लिप्त थी कि उसके बाद उन्होंने जो किया जनता को लगता है कि यही उपलब्धि है। दिल्ली इस देश का सबसे अमीर राज्य है, सबसे, और आधे से ज़्यादा दिल्ली की चिंता तो केंद्र सरकार करती है।
राइट।
अगर धौला कुआं में आज जो एयरपोर्ट जाने का जाम था वह पूरा दूर किया तो नितिन गडकरी जी ने किया। यह पूरा जो एनडीएमसी का इलाका है, इसके सारे कार्यों को देखने का, इसका इंफ्रास्ट्रक्चर का काम केंद्र सरकार करती है। तो उनके पास दिल्ली के प्रदेश होने के कारण पैसे ज़्यादा हैं और काम कम था, तो वह थोड़ा बहुत करके भी अच्छे से अपने आप को सेल करने में पूरा पैसा लगा देते हैं। और जो करते हैं, चूँकि इस पिछली सरकार में केवल घोटाले ही होते थे, तो जो भी करते हैं जनता को लगता है यही उपलब्धि है। लेकिन जिस दिन भाजपा की दिल्ली में सरकार बनेगी उस दिन के बाद जनता को ज़रूर समझ में आएगा कि केजरीवाल जी किसी हालत में कांग्रेस से कम नहीं थे।
मैं एक बात आपको बता दूं सारे दर्शकों को, वैसे संजय जायसवाल जी बड़े सॉफ्ट नज़र आते हैं, बहुत ही मृदुभाषी नज़र आते हैं, लेकिन इनकी एक खासियत है कि जब ये स्टैंड ले लेते हैं तो फिर आप पीछे नहीं हटते। ये बात सही है।
कि मैं कोई भी कार्य अपने सीनियर्स से पूछ करके ही करता हूँ। हमारा राष्ट्रीय नेतृत्व का बिल्कुल क्लियर डायरेक्शन है कि हमें किस दिशा में मूव करना है, और जब राष्ट्रीय नेतृत्व के डायरेक्शन पर आप चलते हैं तो फिर स्टैंड से पीछे हटने का सवाल ही कहाँ उठता है।
तो ये बताइए, ये जो अब mukesh sahani साहब हैं, इनकी विदाई तय है मंत्रिमंडल से भी?
उनकी विदाई हो चुकी है, अभी का न्यूज़ मैं आपको बता रहा हूँ, वह विदा हो चुके हैं,
उनको विदा कर दिया गया है।
बिल्कुल।
अच्छा, ये जो तीन लोग थे, ये जैसा कि आपने बताया कि अपने ही लोग थे, ये वापस आए, किस कंडीशंस पे आए?
अगर कोई कंडीशन रहता तो सबके सामने रहता। कंडीशन एक ही था, जब इन्होंने भारतीय जनता पार्टी के खिलाफ उम्मीदवार दिया, ये सब हमारे घर के हिस्से थे, हमारे परिवार के हिस्से थे, और यह बात पहले से तय थी कि चुनाव के बाद यह मर्जर हो जाएगा, पार्टी मर्जर हो जाएगा।
पार्टी मर्जर कर जाए,
लेकिन कुछ का स्वभाव होता है, जब देखा उन्होंने कि मेजॉरिटी थोड़ी सी ही ज़्यादा है, तो उन्हें लगा कि यह हम इसको भुनाने में और इसका लाभ, वह शब्द मैं प्रयोग राजनीति में नहीं करूंगा, पर कुछ लोगों का स्वभाव होता है और उन्हें लगा कि वह इससे सब कुछ हासिल कर सकते हैं।
ब्लैकमेलिंग कर पाएंगे,
जब उन्हें कुछ भी हासिल नहीं हुआ तो वह जो कर रहे थे वह सबके सामने है। और ये तीनों हमारे बहुत पुराने कार्यकर्ता हैं, कोई आज के कार्यकर्ता नहीं है। जो तीनों ज्वाइन किए हैं, दो हमारे पिछले बार 2015 के चुनाव में लड़े हुए थे, राजू जी और मिश्री लाल जी, और स्वर्णा जी के पिताजी हमारे उस समय एमएलसी हुआ करते थे जब हमारे पास एमएलसी होते नहीं थे, और उनके ससुर जी अभी तक एमएलसी थे।
ओ
ये जो चुनाव हो रहा है वह उन्हीं के द्वारा खाली होने के बाद यह चुनाव हो रहा है। तो तीनों तो शुरू से हमसे जुड़े हुए थे। जब हम लोगों की इच्छा से वह उस दल में गए थे, बल्कि उनको बुरा भी लगा था कि हमें क्यों उस दल में भेजा जा रहा है। जब बोचहा में पार्टी ने निर्णय किया कि हम चुनाव लड़ेंगे, और इतना कुछ उत्तर प्रदेश में करने के बावजूद भी वह बोचहा में नॉमिनेशन किए, तो जैसे उन्होंने नॉमिनेशन किया, उन्होंने इच्छा जाहिर किया कि अब तो ये आपसे अलग हो चुके हैं, हमें अपने घर में बुला लीजिए, और उन्हें वो पुनः अपने घर में आ गए,
तो घर वापसी इन लोगों की हो गई।
बिल्कुल बिना शर्त के, कोई शर्त नहीं।
एक जो bihar में मैं आपको साफ साफ बताऊं, सरकार को लेकर के लोगों के मन में अब निराशा उत्पन्न हो रही है, खास करके नेतृत्व को लेकर के। ये चिंता आप लोगों की है या नहीं है?
nda गठबंधन बहुत ही अच्छा से bihar में चल रहा है। हमारी अपनी कुछ सीमाएं हैं और उन सीमा में जो भी बेहतर कार्य हो सकता है वह करने का लगातार हम प्रयास कर रहे हैं।
क्योंकि देखिए, लोग पिछले चुनाव में भी, हम लोग bihar में ही थे, कुछ लोग ये कह रहे थे कि भारतीय जनता पार्टी अगर अकेली भी लड़ गई होती तो बहुमत की सरकार अपने से बना के लेकर के आई होती। अब जब सरकार चल रही है, लोग उतने खुश नहीं है, आपके लोग ही नाराज चल रहे हैं। या आपको खबर तो होगी ही, लेकिन मैं ये भी समझता हूँ कि गठबंधन का अपना एक ये है कि जिसमें आप उसको बता नहीं सकते, बोल नहीं सकते खुला खुला, लेकिन फिर भी ये थिंकिंग ये कब तक भारतीय जनता पार्टी bihar में, जबकि इसके पास कार्यकर्ता है, आप लोग जैसे लीडर्स हैं, जो काम bjp यूपी में कर सकती है, मध्य प्रदेश में कर सकती है, राजस्थान में कर सकती है और अब तो महाराष्ट्र में भी करने के लिए तैयार हो गई है, ये काम bihar में क्यों नहीं हो सकता?
nda गठबंधन bihar में मजबूती से चल रहा है, अच्छे से चल रहा है और अच्छे से यह अपना कार्यकाल पूरा करेगा।
आगे का क्या रोड मैप है? bjp यहाँ से कहाँ जाएगी?
पार्टी लगातार अपने कार्यों को करते रहती है। संगठन का काम है कि हर गांव में अपने आप को मजबूत करना। आज हम छिहत्तर लाख कार्यकर्ता वाले bihar के एकमात्र दल हैं और जो भी कार्यक्रम केंद्रीय नेतृत्व और प्रदेश नेतृत्व देता है उस कार्यक्रम को हम ईमानदारी से करते हैं। गठबंधन का निर्णय bihar के स्तर पे नहीं होता, केंद्र के स्तर पे होता है और केंद्र ने जो गठबंधन का निर्णय किया है, भारतीय जनता पार्टी का प्रत्येक कार्यकर्ता केंद्र के निर्णय के साथ है। हमारे सिर्फ एक नेता हैं, वह हैं प्रधानमंत्री नरेंद्र भाई मोदी जी और उनके साथ माननीय राष्ट्रीय अध्यक्ष जी और माननीय राष्ट्र माननीय गृह मंत्री जी। जो भी अध्यक्ष, राष्ट्रीय अध्यक्ष जी का कार्य आदेश होता है वह संगठन करता है, जो प्रधानमंत्री जी का काम होता है वह सरकार और संगठन दोनों करती है। भाजपा इसी सिद्धांत पर चलती है।
लेकिन कभी-कभी ये चिंता नहीं होती कि जिस तरीके से जैसे कोरोना आया, जो मैनेजमेंट bjp रूल्ड स्टेट में हुआ, जैसे यूपी के अंदर, वो उस हिसाब से bihar में वो मैनेजमेंट नहीं हो पाया। ये कभी-कभी खलता है और लोग इसके बारे में चर्चा भी करते हैं और ये हर जगह चर्चा होती है, bjp के अंदर भी लोग चर्चा करते हैं कि कहीं-कहीं बहुत सारे जो प्रधानमंत्री के जो कार्यक्रम हैं, जो सेंट्रल जो योजनाएं हैं, वो इस गठबंधन की वजह से उस हिसाब से नहीं हो पाता जो दूसरे राज्यों में bjp की सरकार अपने से कर पाती है।
हमारे राष्ट्रीय नेतृत्व में माननीय प्रधानमंत्री जी एक संघ के कार्यकर्ता के प्रचारक के रूप से जीवन शुरू किए हैं। हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष जी विद्यार्थी परिषद से लेकर के संग पोस्टर लगाने का काम उन्होंने पटना शहर में किया है और वो इमरजेंसी की लड़ाई में हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष जी एक छात्र होते हुए भी और एक ऐसे छात्र जिनके पिताजी प्रोफेसर थे, उसके बावजूद भी उन्होंने इमरजेंसी की लड़ाई 16 से 17 साल में लड़ी है। हमारे गृह मंत्री जी स्कूटर लेकर के घूमते थे और प्रचार करते थे भाजपा का। हमारे पास एक ऐसा नेतृत्व है जो जमीन से उठ करके आज राष्ट्रीय पटल पे छाया हुआ है।
वह सब जो देखते हैं, जो निर्णय करते हैं, उनसे बेहतर निर्णय कोई नहीं कर सकता।
मैंने कहने का मतलब कि उनको सारी हकीकत ज़मीन की मालूम है कि क्या चल रहा है, क्या नहीं चल रहा है, और उस हिसाब से वो अपनी स्ट्रेटजी बनाते हैं और आप लोग उसका पालन करते हैं।
हमारे यहाँ अध्यक्षीय प्रणाली है। राष्ट्रीय अध्यक्ष जी का जो निर्देश होता है, हम किसी व्यक्ति से जुड़े हुए तो है नहीं, हमारे यहाँ तो अध्यक्ष बदलते रहते हैं और सब कुछ बदलते रहता है, सेटअप ही बदलते रहते, दो बार से ज़्यादा तो कोई राष्ट्रीय अध्यक्ष भी नहीं हो सकता। लेकिन राष्ट्रीय अध्यक्ष जी का जो निर्देश होता है वही कार्य प्रदेश अध्यक्ष से लेकर बूथ अध्यक्ष तक पूरा करने का करता है। हम अपनी बात राष्ट्रीय नेतृत्व को जरूर बताते हैं। राष्ट्रीय नेतृत्व के में सामूहिकता है और वह सामूहिकता के साथ पार्लियामेंट्री बोर्ड के जितने निर्णय होते हैं, हम कार्यकर्ता बिना कुछ और सोचे हुए कार्य करते हैं।
आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आप सिर्फ मृदुभाषी ही नहीं हैं, लेकिन जिस हिसाब से हमारे सवालों को आपने उसका जवाब दिया वो वाकई काबिल तारीफ़ है। बहुत बहुत धन्यवाद आपका।
बहुत बहुत धन्यवाद आपका।
अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो आप इसे शेयर करें और हमारे चैनल को फॉलो करें। धन्यवाद।